हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपको बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आपने अपना यूपी scholarship यानी कि छात्रवृत्ति फॉर्म 25 अक्टूबर तक ऑनलाइन फिल कर दिया था और उसे अपने कॉलेज में भी सबमिट कर दिया था, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। इसलिए इस वीडियो को केवल दो मिनट के लिए एंड तक कंप्लीट देख लीजिए और इस वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। सो चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। कई सारे स्टूडेंट्स के लगातार यहाँ पर कमेंट्स आ रहे हैं कि उनके फॉर्म में करेक्शन करने का जो ऑप्शन है वो ओपन नहीं हो रहा है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर इसी के बारे में बात करेंगे। पूरी न्यूज आ चुकी है, यहाँ पर जानेंगे विस्तार से। तो जैसे कि फ्रेंड्स आप स्क्रीन पर देख सकते होंगे, यहाँ पर जानकारी दी जा रही है कि छात्रवृत्ति के संदिग्ध डाटा यानी कि जो सस्पेक्टेड डेटा है उसमें 16 नवंबर तक संशोधन करना होगा। आपको पता ही होगा जितने भी स्टूडेंट्स के फॉर्म 25 अक्टूबर तक फिल किए जा चुके हैं उनके लिए फॉर्म संशोधन की डेट ये थी 11 से 16 नवंबर। लेकिन किसी भी स्टूडेंट्स के फॉर्म में ऑनलाइन संशोधन करने का जो ऑप्शन है वो ओपन नहीं हो रहा है, यानी कि किसी भी स्टूडेंट्स का जो डेटा है वो सस्पेक्ट नहीं दिखा रहा है। अभी मैं आपको यहाँ पर पूरा लाइव प्रोसेस दिखाऊंगा, बट उससे पहले यहाँ पर देख लीजिए, इसमें न्यूज़ में यहाँ पर क्या जानकारी दी जा रही है। आगरा से इस न्यूज़ को प्रकाशित किया गया है। छात्रवृत्ति के लिए आवेदन करने वाले कक्षा ग्यारह बारह और उच्च शिक्षण संस्थानों में जितने भी स्टूडेंट्स पढ़ते हैं, जैसे कि B A, B S C, B com, M A, M S C, M com, B B A, B C, B L, B Ed, M Ed, B T C, जितने भी आपके कोर्सेज हैं सभी के लिए, ठीक है। यानी कि मतलब कक्षा दस के ऊपर जितने भी क्लासेस होते हैं उन सभी स्टूडेंट्स के लिए संदिग्ध डाटा में संशोधन के लिए 16 नवंबर जो है वो आखिरी तारीख रखी गई है, निर्धारित की गई है। संदिग्ध डेटा जो है वो शिक्षण संस्थानों को उपलब्ध करा दिया गया है, यानी कि जो आपका सस्पेक्टेड डेटा की जो लिस्ट है वो आपके कॉलेजेस के पास पहुंच चुकी है। दोस्तों, जब भी आप अपने scholarship फॉर्म को लॉगिन करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह से ये आपके फॉर्म का डैशबोर्ड ओपन होकर आ जाता है, जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते होंगे। पहले क्या होता था, जब भी फॉर्म सस्पेक्ट होता था तो यहाँ पर इस साइड में नीचे लाइन में लिखा हुआ आ जाता था कि आपके फॉर्म में ये सस्पेक्शन है। बट अभी तक डेट आपको पता ही है 11 नवंबर से 16 नवंबर के बीच है, बट आज 15 नवंबर हो चुकी है। अभी तक जो सस्पेक्टेड डेटा है वो ऑनलाइन फॉर्म में शो नहीं हो पा रहा है, जिस वजह से स्टूडेंट्स अपने फॉर्म में करेक्शन नहीं कर पा रहे हैं। जब तक यहाँ पर पता ही होगा, यहाँ पर स्क्रूटनी रिजल्ट शो नहीं होगा, तब तक यहाँ पर करेक्शन करने का एक ऑप्शन आएगा, ठीक है। वो ऑप्शन तब तक नहीं आएगा जब तक इधर स्क्रूटनी रिजल्ट सस्पेक्ट नहीं बताएगा, ठीक है। मैंने और भी कई सारे फॉर्म चेक, एक और फॉर्म मैं आपको दिखाता हूँ, ये दूसरा फॉर्म है, ठीक है। तो इस फॉर्म में भी मैंने यहाँ पर देखा, इसमें भी यहाँ पर शो नहीं हो रहा है, ठीक है। स्क्रूटनी रिजल्ट इसमें भी यहाँ पर शो नहीं हो रहा है, जिस वजह से यहाँ इधर करेक्शन करने का जो ऑप्शन है वो ओपन नहीं हो पा रहा है। तो ऐसे में सभी स्टूडेंट्स काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं। तो दोस्तों, अब मैं आपको बस यही सलाह देना चाहूँगा कि अगर आपने अपना छात्रवृत्ति फॉर्म 25 अक्टूबर तक फिल करके उसे कॉलेज में सबमिट कर दिया था, तो आप आज ही अपने शिक्षण संस्थान, कॉलेज, स्कूल में कांटेक्ट करके वहाँ पर चेक कर लें कि आपका जो नेम है वो सस्पेक्टेड डेटा की लिस्ट में मौजूद तो नहीं है, ठीक है।
अगर आपका नेम वहाँ पर आपका नाम सस्पेक्टेड डेटा की लिस्ट में हो तो वहाँ पर उसे एप्लीकेशन देकर, ठीक है, जो भी वहाँ पर सस्पेक्ट बताया गया हो आपके फॉर्म में उसकी एप्लीकेशन देकर और डॉक्यूमेंट्स देकर, ठीक है, वो जमा कर दीजिए ताकि सस्पेक्टेड डेटा की लिस्ट से आपका जो नेम है वो हटाया जा सके, क्योंकि ऑनलाइन आप खुद चेक कर पा रहे हैं फॉर्म में लॉगिन करके ऑनलाइन ऑप्शन अभी तक एक्टिवेट नहीं हुआ है, जबकि लास्ट डेट आपको पता ही है कल सोलह नवंबर है, कल लास्ट डेट समाप्त हो जाएगी। तो ऐसे में आप आज ही अपने कॉलेज में कॉन्टैक्ट कर लीजिए। यदि सस्पेक्टेड डेटा की लिस्ट में आपका नेम आता हो, वहाँ पर सारी चीज़ें लिखी हुई मिल जाती हैं कि आपका फॉर्म सस्पेक्ट क्यों है, रीजन वहाँ पर बताया जाता है कि इस रीजन की वजह से आपका फॉर्म सस्पेक्ट है, आप उसका डॉक्यूमेंट उन्हें दीजिए और एक एप्लीकेशन दीजिए, आपका जो फॉर्म है वो सही हो जाएगा। बाकी आप परेशान ना होइएगा। बाकी लॉगिन करके भी चेक करते रहेगा। फिलहाल लॉगिन में अभी जिस समय मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ इस समय तक शो नहीं हो रहा है आपका फॉर्म करेक्शन करने के लिए। बाकी लास्ट डेट सोलह नवंबर ही है, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। इसके अलावा जिन स्टूडेंट्स के फॉर्म अभी नवंबर में फिल किए जा रहे हैं, ठीक है, नवंबर में आपको पता ही है तीस नवंबर तक भरे जाएंगे, उनके लिए अलग से आगे यहाँ पर करेक्शन करने की डेट आएगी, ठीक है, तो वो स्टूडेंट्स उस डेट में करेक्शन करेंगे। बट जो, जो स्टूडेंट्स पच्चीस अक्टूबर तक अपना फॉर्म फिल कर चुके हैं उनके लिए करेक्शन डेट ग्यारह से सोलह नवंबर है। तो वो स्टूडेंट्स आज ही अपने कॉलेज में कॉन्टैक्ट करके ये चेक कर लें कि सस्पेक्टेड डेटा में उनका नाम है या नहीं है। अगर सस्पेक्टेड डेटा की लिस्ट में उनका नेम हो तो एप्लीकेशन देकर और डॉक्यूमेंट देकर उसे सही करा लीजिए, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। इसी तरह की पल पल की अपडेट के लिए आप हमारे साथ बने रहेगा। अब हम मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching this video.